Hello and welcome everyone to the online learning platform of Selection Mentor. हम लोगों का जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन सीरीज चल रही है, जो कि आपके डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के बिहाफ पर इम्पोर्टेंट है, उसी सीरीज में हम लोग आज प्रश्नों के बारे में डिस्कशन करेंगे। और आप सभी लोग अपनी प्रिपरेशन को एडवांस करने के लिए हमारे लर्निंग प्लेटफॉर्म selection mentor को ज्वाइन करिए। साथ ही साथ आप लोग रिसेंट अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल, जो कि आपका आईडी है at the rate selection mentor Kanpur के नाम से है, जिसको कि आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपकी जो भी क्वेरीज हैं डायरेक्ट आप सभी लोग mentor से अपने जो फैकल्टीज हैं, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, कंफ्यूजन है, उसको भी डिस्कस कर सकते हैं। और जो रिसेंट अपडेट्स हैं जो कि आपके लेक्चर्स के रिगार्डिंग है, वो सभी अपडेट आपको यहाँ पर मिलेंगे। साथ ही साथ आप सभी लोग सोशल नेटवर्किंग साइट में जो आपका Instagram और फेसबुक आईडी है उसको भी फॉलो करिए। तो देरी न करते हुए हम लोग मूव करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न की तरफ। तो हमारा पहला प्रश्न है आज का, how does a thermos keep the liquid hot for a long time? यानी कि थर्मस किस प्रकार द्रव को अधिक समय तक गर्म रखता है। जैसे इस समय देखिए काफी आपके थर्मस फ्लास्क जो है उनका चलन हो गया है। आप लोग hot liquids, soups, even tea and coffee सब आप लोग कैरी करते हो घर में। कोविड की वजह से भी देखा जाए तो ये जो आपका थर्मस फ्लास्क है ये किस किस तरीके से आखिरकार देर तक यानी कि अधिक समय तक किसी भी हॉट लिक्विड को गर्म रख पाता है, उसके फिनोमिना के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, तो जो हमारा थर्मस है, थर्मस को और किस नाम से जाना जाता है? तो थर्मस को हम लोग थर्मोफ्लास्क के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसको क्या कहा जाता है? थर्मोफ्लास्क भी कहा जाता है। तो अगर क्वेश्चन में पूछा जाता है कि थर्मस की जगह थर्मोफ्ला थर्मोफ्लास्क लिखा हो कि how does thermoflask keeps the liquid hot, तो भी बात उसी थर्मस की ही है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन है because the shining inner wall and double wall of the outer covering do not allow the heat to escape, यानी कि भीतरी चमकीली परत और डबल लेयर जो कि आपका क्या करती है, जो कि आपका आउटर कवरिंग को यानी कि जो बाह्य परत है वो आपका हीट को बाहर निकलने से रोकती है। ठीक है, सेकंड है because it it is packed with the gases which releases heat, क्योंकि इसमें कुछ ऐसी गैसें होती हैं जो कि ऊष्मा का निस्तारण करती हैं, यानी कि हीट रिलीज करती हैं। थर्ड है because it has internal heating arrangement, क्योंकि इसमें अंदर से कुछ ऐसा ऊष्मा का उत्पादन का अरेंजमेंट होता है, या नन ऑफ द अबव। देखिए अब यहाँ पर देखा जाए तो जो थर्मस फ्लास्क है इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको कि वैक्यूम फ्लास्क भी कहा जाता है। ठीक है, वैक्यूम फ्लास्क भी इसको कहते हैं। ठीक है, तो चाहे थर्मोफ्लास्क की बात हो या वैक्यूम फ्लास्क की बात हो, तब भी हमेशा थर्मस की ही बात हो रही होती है। और ये अगर इसकी बात करें थर्मस फ्लास्क की, तो ये पहली चीज तो होता क्या है, ये डबल जैकेटेड होता है। डबल जैकेटेड का मतलब क्या है कि इसमें दो परत होती हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से, और ऊपर से इसकी कवरिंग होती है। ठीक, और यहीं से आप सभी लोग क्या करते हैं, लिक्विड को निकालने का काम करते हैं। तो अब ये जो डबल जैकेटेड है, इन डबल जैकेट में जो बीच में यानी कि भीतरी परत और बाहरी परत, इसके बीच में यहाँ पर क्या होता है, एक स्पेस होता है, यानी कि ये दोनों परतें आपस में जुड़ी नहीं होती हैं और यहाँ पर वैक्यूम बनाया जाता है। वैक्यूम यानी कि निर्वात। इसी आधार पर इसको क्या कहा जाता है, वैक्यूम फ्लास्क कहते हैं। और इसकी भीतरी दीवार क्या होती है, शाइनी यानी कि चमकदार होती है, और साथ ही साथ जो बाहरी परत है ये इसके बाह्य वातावरण से क्या करती है, अंदर की हीट को दूरी बनाए रखती है, ताकि हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ ऊष्मा का प्रवाह ना हो सके। इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहला यानी कि ए। ठीक है, क्योंकि इसकी भीतरी दीवार कैसी होती है, चमकीली होती है। और हम सभी लोग जानते हैं कि गर्मी के समय पर हम लोगों को सफेद कपड़े पहनने के लिए कहा जाता है या हल्के रंग के कपड़े पहनने के लिए कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जो सन रेज है जब ये इन पर पड़ेंगी तो इनमें से क्या होगा, रिफ्लेक्शन की मात्रा, परावर्तन की मात्रा ज्यादा होगी और हीट का एब्जॉर्बेंस यानी कि ऊष्मा का अवशोषण कम होगा। इसीलिए गर्मियों में हमें लाइट कपड़े पहनने के लिए कहा जाता है ताकि हमें गर्मी महसूस ना हो। तो इसकी जो भीतरी दीवार है वो चमकदार होती है, क्योंकि जो भी लिक्विड हम अंदर इसमें फिल करेंगे तो ये ऊष्मा का रिफ्लेक्शन करेगी और रिफ्लेक्शन की वजह से परावर्तन के कारण यहाँ पर क्या होगा, जो भी लिक्विड हम भरेंगे वो देर तक हमारा गर्म रहेगा। ठीक है, क्लियर है सभी को? तो यहाँ पर अगर देखिए तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए होगा। ठीक है, आइए देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। सभी लोग जल्दी से कमेंट करिए कि इसका आंसर क्या होगा। Which of the following gases do not form part of the atmosphere, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी गैस है जो कि वायुमंडल का हिस्सा नहीं है। ठीक है, ऑप्शंस हैं nitrogen, chlorine, oxygen, carbon dioxide. तो जल्दी से कमेंट करिए।
तो इस आधार पर देखें तो हमारा जो एटमॉस्फेयर यानी कि वायुमंडल है, तो हमारे वायुमंडल में अगर देखा जाए तो सर्वाधिक मात्रा में जो गैस प्रेजेंट है हम सभी लोग जानते हैं कि वो है नाइट्रोजन। तो ये वायुमंडल के भाग को बना रही है जो कि आपका लगभग 78% भाग को डिजाइन करती है, 78% नाइट्रोजन है। ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो इसका है आपका 20.93, जिसको कि हम लोग कह देते हैं 21%, यानी कि 21% भाग ऑक्सीजन का है। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड की अगर बात करी जाए तो इसका परसेंटेज हमारे वायुमंडल में कितना है, तो 0.03% इसका कहा जाता है कार्बन डाइऑक्साइड का। ये आपका फोर्थ नंबर की कार्बन डाइऑक्साइड है, क्योंकि थर्ड नंबर पे आती है आर्गन, जो कि इनर्ट गैस है, जिसको कि हम लोग पहले सीरीज में डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे एटमॉस्फेयर में किस गैस का परसेंटेज कितना होता है। ठीक है, तो प्रीवियस वीडियोस को देखने के लिए यहाँ पर जो आई बटन है इससे आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहां से आप लोग प्रीवियस वीडियोस भी देख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर अगर देखें तो हमारे वायुमंडल का हिस्सा नहीं बनाती तो वो है आपकी कौन सी gas, chlorine gas. Chlorine gas हमारे एटमॉस्फेयर का पार्ट नहीं है। हम लोग क्लोरीन का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर करते हैं? एक तो क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है for the cleaning of water, यानी कि जल को साफ करने के लिए। ठीक है, आप जो भी पैकेज्ड वाटर जो भी मार्केट में जब आप निकलते हो तो बॉटल्स आप लोग परचेज करते हो, तो उन बॉटल्स में अगर देखिए तो उसमें लिखा रहता है क्लोरीन ट्रीटेड वाटर। ठीक है, तो जल को साफ करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, मोस्ट कॉमन हम सभी लोग जानते हैं। ठीक है, साथ ही साथ पानी को साफ करने के अलावा अगर देखा जाए तो क्लोरीन का इस्तेमाल हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि आपका जो HCl है उसके प्रोडक्शन में भी किया जाता है, उसके उत्पादन के लिए भी किया जाता है क्लोरीन का इस्तेमाल। और क्लोरीन एक ऐसी गैस है जो कि क्या करती है, फूलों के रंग को उड़ा देती है। क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि which gas decolourise the flower, कौन सी ऐसी गैस है जो कि फूलों के रंग को उड़ा देती है या कपड़ों के रंग को उड़ा देती है। ठीक है, तब भी आंसर आपका क्या होगा, क्लोरीन ही होगा। तो यहाँ पर जो हमारे वायुमंडल का पार्ट नहीं है वो आंसर आपका क्या होगा, क्लोरीन, यानी कि बी ऑप्शन आपका राइट होगा। ठीक, आइए मूव करते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। Why does the ink from the fountain pen spill out when it carries in aeroplane? ठीक है, तो जो हमारा फाउंटेन पेन होता है, फाउंटेन पेन जैसे कि अब तो हम लोग बेसिकली बॉल पॉइंट पेन का इस्तेमाल करते हैं ज्यादातर, ठीक है, लेकिन जो फाउंटेन पेन यानी कि निब वाला इंक पेन जो छोटे में आप लोगों ने यूज किया होगा या कुछ लोग होंगे जिनका उनसे लगाव होगा तो वो लोग अब भी फाउंटेन पेन का इस्तेमाल करते होंगे। तो फाउंटेन पेन जो इंक पेन है उसमें उसकी स्याही हवाई जहाज में ले जाने पर क्यों निकलने लगती है?
ऑप्शंस हैं आपके due to the low gravitational pull, यानी कि कम गुरुत्वाकर्षण खिंचाव के कारण। सेकेंड है due to the high speed of aeroplane, यानी कि वायुयान के हाई स्पीड के कारण। Third, on account of the height at which aeroplane flies, ठीक है, यानी कि ये इसके कारण होता है क्योंकि एक नियत ऊंचाई पर वायुयान उड़ान भरता है। या fourth, due to the low pressure in the aeroplane, यानी कि वायुयान में कम दबाव के कारण। देखिए अब यहाँ पर क्या है कि जो हमारा फाउंटेन पेन है, फाउंटेन पेन में क्या होता है कि इंक भरी होती है और हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसका, ठीक है। जब हम इसको एरोप्लेन यानी कि वायुयान के भीतर अगर हम लोग ले जाते हैं, ठीक है, मान लीजिए कि ये कोई एक प्लेन है, अगर हम प्लेन में इसको ले जाते हैं तो क्या होगा कि जब भी कभी भी हम लोग जानते हैं कि ऊंचाई बढ़ती है, यानी कि हम लोग सी लेवल से ऊपर की तरफ जाते हैं, तो ऊंचाई के बढ़ने पर जो हमारा प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यानी कि जो हमारा वायुमंडलीय दाब है, ठीक है, वायुमंडलीय दाब है, वायुमंडलीय दाब क्या होता है, वायुमंडलीय दाब कम होता है, यानी कि ऊंचाई पर जाने पर क्या होता है, वायुमंडलीय दाब हंड्रेड परसेंट है कि वो क्या होगा, रिड्यूस होगा। और जब दाब में कमी आएगी तो उसकी वजह से क्या होता है, गैसेस या जो फ्लूइड है या कोई भी कंपोनेंट है वो एक्सपैंड करता है, यानी कि उसमें विस्तार होता है, ठीक है। तो जब हम ऊंचाई पर जाते हैं तो वहां पर वायुमंडलीय दाब यानी कि प्रेशर क्या होता है, डाउन होता है। और प्रेशर डाउन होने की वजह से चाहे वो गैस हो चाहे वो फ्लूइड हो, उन यानी कि द्रव हो, उसमें क्या होता है, एक्सपेंशन होता है, यानी कि वो एक्सपैंड करता है। और जब ये एक्सपैंड करेगा यानी कि इसमें प्रसार होगा, तो जहां कहीं पर से भी निकलने की जगह होगी वहां से वो क्या होगा, रिलीज होगा। तो हम लोग जानते हैं कि जो हम लोगों का फाउंटेन पेन होता है, तो फाउंटेन पेन में क्या होता है बेटा कि उसमें निब लगी होती है और निब से ही लिक्विड क्या होता है, वहां से जो भी हम लोग लिखते हैं तो वो हमारा क्या होता है, बाहर आता है, ठीक है, क्लियर, निब से ही बाहर आता है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, जब ऊंचाई पर जाने पर प्रेशर डाउन होगा तो प्रेशर डाउन होने की वजह से जहां से निब लगी होती है वहीं से ही फ्लूइड यानी कि इंक मतलब स्याही वो बाहर निकलने लगती है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, D, due to the low pressure in the airplane, यानी कि वायुयान में कम दबाव के कारण जो फाउंटेन पेन है इसमें से लिक्विड क्या होता है, बाहर निकलने लगता है। क्लियर है। अगला प्रश्न है हमारा, the substance that hardens when mixed with water is, यानी कि वह पदार्थ जो पानी में मिलाने पर कठोर हो जाता है।
ठीक है, वो कौन सा है? ठीक है, यानी कि कौन सा ऐसा पदार्थ है जिसमें पानी में मिलने पर या जिस पर पानी मिलाने पर वो क्या हो जाता है, हार्ड हो जाता है, कठोर हो जाता है। ऑप्शन है आपके red lead, gypsum salt, Epsom salt and plaster of Paris. तो यहाँ पर जल्दी से कमेंट करिए कौन सा राइट आंसर होगा, कौन सा कठोर हो जाएगा। रेड लेड की अगर बात की जाए तो रेड लेड जो है आपका क्या है, यहाँ पर ये बनाया जाता है क्योंकि लेड आपका क्या है, एक मिक्सचर होता है, यानी कि शीशा जो है ये आपका क्या है, एक मिश्रण होता है। और मिश्रण के कारण हम लोग अगर देखें तो ये कांच को अगर हम पानी में डालें तो वो पहले ही कठोर रहता है, क्योंकि टेम्परेचर कांच को बनाने के लिए 1400 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये मिश्रण किसका होता है, sodium silicate, calcium silicate and silica, इन तीनों चीजों से मिक्स मिश्रित करके लेड बनाया जाता है, यानी कि कांच बनाया जाता है। और उसमें रेड कलर आपका दिया जाता है अलग कंपोनेंट मिला करके, ठीक है। तो जैसे ही ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आएगा तो ये सॉलिड रहता है, कांच के बर्तन हमारे सॉलिड ही रहते हैं, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये तो आपका नहीं होने वाला। जिप्सम सॉल्ट की अगर हम बात करें तो ये भी आपका क्या है, सॉलिड फॉर्म में रहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्रिस्टल फॉर्म में रहता है। इप्सम सॉल्ट एक और है, यानी कि अयस्क है, किसका, सोडियम का अयस्क है, ठीक है, जो सोडियम धातु है उसका अयस्क है आपका इप्सम सॉल्ट, ठीक। अब वही बात करते हैं पीओपी यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस आपका क्या होता है कि पीओपी यानी कि प्लास्टर, जब इसमें हम लोग पानी को मिलाते हैं तो ये क्या होता है, सूखने पर ये हार्ड हो जाता है। तो पानी मिलाने पर जो कठोर होता है वो है पीओपी। और पीओपी का यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है, जैसे कभी किसी को फ्रैक्चर हो जाता है तो उसको प्लास्टर चढ़ाया जाता है तो भी पीओपी का इस्तेमाल किया जाता है। या इस समय पर देखिए तो रूम डेकोरेशन में, खासतौर पर फॉल सीलिंग बनाने में या रूम में, वहां पर पीओपी का इस्तेमाल किया जाता है डिफरेंट डिजाइन को बनाने के लिए, ठीक है। तो पीओपी जो है यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये पानी को मिलाने पर क्या हो जाती है, हार्ड हो जाती है, यानी कि कठोर हो जाती है। और जो पीओपी है इसका आपका जो फॉर्मूला होता है वो है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, इसको इसका रासायनिक नाम है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, यानी कि C A S O four into half H two O, ठीक है, C A S O four into half H two O, ये पीओपी का क्या होता है, रासायनिक सूत्र होता है और इसको कहा जाता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। अगर यही हो जाए क्या, calcium sulphate C A S O four dihydrate यानी कि टू एच टू ओ अगर हो जाए, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, तो ये कहलाता है आपका जिप्सम।
ठीक है, क्या कहलाएगा? जिप्सम कहलाता है। और जिप्सम कहां पर इस्तेमाल किया जाता है? तो जिप्सम का यूज करते हैं हम लोग सीमेंट इंडस्ट्री में, यानी कि सीमेंट उद्योग में। जो भी हम लोग किसी भी कंपनी के हम लोग इस्तेमाल करें, चाहे वो आदित्य बिरला ग्रुप की हो, चाहे वो रिलायंस ग्रुप की हो, मतलब डिफरेंट जो मार्केट में है, चाहे वो एसीसी हो, चाहे वो आपका एसीसी सीमेंट हो या माइसेम हो, ठीक है, कोई भी कंपनी की हो, सभी में क्या मिलाया जाता है? जिप्सम मिलाया जाता है, तो उसकी जमने की प्रक्रिया को बढ़ाने के लिए। ठीक है, तो यहां पर आपका जो राइट आंसर आपका है वो है पीओपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, an instrument for maintaining constant temperature by the use of the device which is used in the device which supplies heat at required temperature is known as, यानी कि एक ऐसा उपकरण जो किसी यंत्र के तापमान को स्थिर बनाए रखता है। तो कभी भी हमारा चाहे वो अवन हो, चाहे वो हमारा डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स हो जिनमें कि टेम्परेचर को मेंटेन किया जाता है, वहां पर हम लोग किस यंत्र का इस्तेमाल करते हैं तापमान नियंत्रण के लिए? तो तापमान नियंत्रक खाली एक ही इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम लोग कहते हैं थर्मोस्टेट, जो कि तापमान नियंत्रक कहलाता है। तो इसका राइट आंसर होगा आपका थर्मोस्टेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a thick glass tumbler is cracked when the hot water is poured into it, why? यानी कि एक मोटे कांच का ग्लास गर्म गर्म पानी डालने के कारण फट जाता है, क्यों? Due to the pressure exerted by hot liquid, यानी कि गर्म द्रव के कारण जो दबाव डाला जाता है उसकी वजह से, या on account of difference of temperature between the liquid and the atmosphere, यानी कि लिक्विड और वायुमंडल, द्रव और वायुमंडल के बीच में जो दबाव में परिवर्तन होता है उसके कारण। नेक्स्ट है आपका because of the uneven expansion of the inner and outer wall of the tumbler with hot water, यानी कि गर्म पानी को डालने के कारण आपका गर्म पानी को डालने के कारण जो उसकी परत है उसमें अनियमित प्रसार के कारण, या नन ऑफ the above. तो देखिए जो हम लोगों के सॉफ्ट ग्लास होते हैं जो जनरली हम लोग इस्तेमाल करते हैं कांच के यंत्र या कांच के इक्विपमेंट होम अप्लायंसेज में, तो इसमें क्या होता है कि अगर हम कभी भी गर्म यानी कि हॉट लिक्विड अगर हम किसी भी टम्बलर में या किसी भी ग्लास में अगर हम लोग डाल देते हैं जो कि मोटी परत का है, तो अगर हम लोग इसमें अगर कोई लिक्विड पोर करेंगे जो कि हॉट है, तो ये क्या होता है, ब्रेक हो जाता है। इसका कारण क्या है कि जैसे ही गर्म लिक्विड अंदर डाला तो इसमें क्या होगा, भीतरी परत में तो प्रसार होगा लेकिन बाहरी परत वायुमंडलीय टेम्परेचर के कारण, यानी कि वायुमंडल में जो टेम्परेचर है, हमारा तापमान है, उसके कारण उसका प्रसार ठीक से नहीं होता। तो यहाँ पर क्या होगा, अनियमित प्रसार के कारण भीतरी परत फैलेगी और बाहरी परत नहीं फैल पाएगी उसके बिहाफ पर, तो इस वजह से वो क्या होता है, क्रैक हो जाता है। तो इसका राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which vitamin is essential for the formation of blood, यानी कि रक्त के निर्माण के लिए निम्न में से कौन सा विटामिन अति आवश्यक है? और ये प्रश्न आपका पूछा भी गया है, ठीक है। तो ऑप्शन है vitamin B twelve, vitamin B six, B two या बी वन। तो हम सभी लोग अगर देखें तो यहाँ पर जो विटामिन हमारे रक्त के निर्माण के लिए मुख्य भूमिका निभाता है वो है विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है। और बी ट्वेल्व का केमिकल नेम क्या होता है, रासायनिक नाम क्या होता है, साइनोकोबालामिन, ठीक है। क्या होता है, साइनोकोबालामिन होता है, जो कि रक्त के निर्माण में मुख्य भूमिका निभाता है, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ए। अगला प्रश्न है, the disease caused by bacteria is, जीवाणु के द्वारा होने वाला निम्नलिखित में से कौन सा रोग है? ऑप्शन है कॉमन कोल्ड, टिटेनस, पोलियो या रिंगवॉर्म। तो यहां पर देखें कॉमन कोल्ड यानी कि सामान्य सर्दी जुकाम, और ये कॉज किसके कारण होता है, तो राइनो वायरस के कारण, ठीक है। किसके कारण होता है, राइनो वायरस। तो ये क्या हो गया, वायरल इन्फेक्शन हो गया। पोलियो जो है ये पोलियो वायरस के कारण होता है, तो ये भी आपका क्या है, वायरस इन्फेक्शन है। रिंग वॉर्म जिसको कि हम लोग दाद कहते हैं, और ये होता है हमारा फंगल इन्फेक्शन यानी कि कवक जनित रोग है। तो इसका जो राइट आंसर अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्या बचा आपका, टिटनस। टिटनस जो है ये क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी नाम के बैक्टीरिया से होता है, ठीक है। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है ये आपका क्या हो जाएगा, टिटेनस हो जाएगा, जो कि क्लोस्ट्रीडियम टिटनी के कारण होता है। तो यही आपका राइट आंसर है, यानी कि बी। अगला प्रश्न है हमारा, a nuclear reactor uses as fuel, यानी कि जो हमारा परमाणु रिएक्टर होता है, ठीक है, यानी कि परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, न्यूक्लियर रिएक्टर है, इसमें ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन है graphite, cadmium, uranium, heavy water. तो यहां पर अगर देखें तो परमाणु ऊर्जा संयंत्र में हम लोग इस्तेमाल करते हैं यूरेनियम का, और यूरेनियम में या परमाणु ऊर्जा संयंत्र में कौन सी प्रक्रिया होती है, तो न्यूक्लियर फिशन, ठीक है, न्यूक्लियर फिशन यानी कि नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया होती है, और नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया के ही कारण ऊर्जा का उत्पादन होता है, यानी कि बॉन्ड ब्रेकिंग में एनर्जी प्रोड्यूस होती है, और उसी से हम लोग फिर इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन करते हैं, यानी कि विद्युत का उत्पादन करते हैं। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये यूरेनियम को ही एज अ फ्यूल यानी कि ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। कमेंट करके बताइए कि भारत में यूरेनियम कहाँ कहाँ पाया जाता है, कमेंट करके बताइए आप सभी लोग कि कहाँ कहाँ यूरेनियम पाया जाता है, ठीक है।
मूव करते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। हु इन्वेंटेड डायनामाइट, यानी कि डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है Alfred Nobel, Blaise Pascal, Waterman या सैमुअल कोल्ट। तो हम सभी लोग जानते हैं कि अल्फ्रेड नोबेल ने नोबेल इन्हीं के नाम पर नोबेल प्राइज का भी दिया जाता है और इन्होंने आविष्कार किया था किसका? डायनामाइट का, जो कि आपका क्या है, एक विस्फोटक है, यानी कि एक्सप्लोजिव है। ठीक है, तो अल्फ्रेड नोबेल इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, which vitamin is produced in the body by the ultraviolet rays, यानी कि पराबैंगनी किरणों के द्वारा शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? तो हम सभी लोग जानते हैं कि पराबैंगनी किरणें अगर अर्थ में आती हैं तो वो किसके कारण आ रही हैं? तो वो हमारे सूर्य के कारण आ रही हैं। ठीक है, और सूर्य के कारण आ रही हैं तो जब सन रेज हमारी बॉडी पर पड़ती हैं, यानी कि सूर्य की किरणें हमारे शरीर में पड़ती हैं, तो उस समय पर किस विटामिन की सिंथेसिस होती है? तो विटामिन डी का संश्लेषण होता है हमारी त्वचा में। ठीक है, तो यहाँ पर जो सन रेज है, सन रेज में जब सूर्योदय होता है, यानी कि सूरज सुबह सुबह उगता है, उस समय पर सुबह के समय पर एक से डेढ़ घंटे तक सूर्योदय यानी कि डॉन के समय पर, समय से एक से डेढ़ घंटे तक अल्ट्रावायलेट रेज का रेडिएशन यानी कि विकिरण ज्यादा होता है और सिर्फ एक से डेढ़ घंटे तक ही विटामिन डी की सिंथेसिस होती है हमारे शरीर में, उसके बाद नहीं होती। सोचे कि दोपहर में खड़े हो जाए तो विटामिन डी मिल जाएगा, बिल्कुल नहीं, सुबह के समय पर। ठीक है, तो विटामिन डी की सिंथेसिस होती है, तो इसका राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sum total of all chemical process in the body is called, यानी कि शरीर में जो जितनी भी हमारी रासायनिक प्रक्रियाएं हो रही हैं उनको ओवरऑल क्या कहा जाता है? रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन, फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण, सिम्बायोसिस यानी कि सहजीविता, या मेटाबॉलिज्म यानी कि उपापचय। तो यहाँ पर हमारे शरीर में जो भी रासायनिक प्रक्रियाएं हो रही हैं, चाहे वो ऊर्जा के उत्पादन से हो, चाहे वो भोजन के पाचन से हो, चाहे वो रक्त के निर्माण से हो, चाहे कोशिकाओं में आपस में यानी कि सेल सेल सिग्नलिंग हो, इन सभी की अगर बात करी जाए तो इन सभी प्रक्रियाओं को आपस में जोड़ करके क्या कहलाता है, क्या कहा जाता है? मेटाबॉलिज्म, यानी कि इसको कहा जाता है उपापचय। ठीक है, क्या कहते हैं? उपापचय कहते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या होगा? मेटाबॉलिज्म होगा। अगला प्रश्न है हमारा, व्हाट इज हिस्टोलॉजी, यानी कि ऊतक विज्ञान क्या है? तो histology is the branch of the science in which we study about the tissues, यानी कि यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम ऊतकों के बारे में अध्ययन करते हैं। तो ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है? हिस्टोलॉजी कहलाता है, और इसका राइट आंसर होगा आपका सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, with which disease are the effects of niacin deficiency often associated, यानी कि नियासिन की कमी के कारण कौन सा प्रभाव होता है या कौन सा रोग उत्पन्न होता है। ठीक है, तो यहां पर अगर देखें तो पहली चीज तो नियासिन है क्या? नियासिन जो है ये आपका विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है। जैसे विटामिन बी वन आपका क्या है, विटामिन बी वन को हम लोग कहते हैं थायमीन। ठीक है, विटामिन बी सेवन को क्या कहते हैं, बायोटिन कहते हैं। वैसे ही विटामिन बी थ्री का केमिकल नेम यानी कि रासायनिक नाम क्या है, नियासिन है। ठीक है, नियासिन या नियासिनामाइड कहा जाता है। और विटामिन बी थ्री की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है, तो अगर देखें रिकेट्स तो ये तो विटामिन डी की कमी के कारण होता है, स्कर्वी विटामिन सी की कमी के कारण होता है, विटामिन ए की कमी के कारण नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि रतौंधी होती है, और विटामिन बी थ्री की कमी के कारण होता है आपका पेलेग्रा, यानी कि नियासिन के कारण कौन सा रोग होता है, तो पेलेग्रा रोग होता है। और ये आपका है राइट आंसर यानी कि ए। अगला प्रश्न है, which instrument is used to measure the atmospheric humidity, यानी कि वायुमंडल की आर्द्रता को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है आपके हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, अल्टीमीटर या बैरोमीटर। तो देखिए बैरोमीटर का इस्तेमाल हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी कि वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए करते हैं। अल्टीमीटर का इस्तेमाल एल्टीट्यूड यानी कि ऊंचाई को मापने के लिए किया जाता है, और ये खास तौर पर वायुयानों में लगा होता है कि वो आपका वायुयान कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा है। हाइड्रोमीटर जो है ये विभिन्न द्रवों की रिलेटिव डेंसिटी यानी कि सापेक्षिक घनत्व को मापने के लिए हाइड्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन वायुमंडल की आर्द्रता को मापने के लिए या आर्द्रता मापी यंत्र जो है that is known as hygrometer, इसको हाइग्रोमीटर कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा आपका बी। क्लियर है? उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को क्लियर होगा। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नेक्स्ट वीडियो अपडेट आपको मिलते रहें। ठीक है, तो इसलिए आप सभी लोगों को चीजें समझ में आई होंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करिए। धन्यवाद।